ओम शांति। मेरा नाम डॉक्टर योगराज शुक्ला है। मैं डॉक्टर यशवंत सिंह परमार औद्यानिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय नौणी सोलन में एक वरिष्ठ वैज्ञानिक हूँ, साइंटिस्ट हूँ। और आजकल मैं सब्जी विज्ञान विभाग का हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हूँ। साथ ही साथ मैं एक वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्ट है आईडीपी, उसका नेशनल लेवल का प्रोक्योरमेंट ऑफिसर हूँ। और एक हमारे पूरे भारतवर्ष के सब्जी वैज्ञानिकों की एक टीचिंग की एक संस्था है, centre of advanced faculty training, उसका मैं नेशनल कोऑर्डिनेटर हूँ। मैं 2012 में, उससे पहले भी कुछ सालों से मैं टीवी देखता था, तो बहन Shivani से मैं थोड़ा सा प्रभावित हुआ और संकल्प आया कि क्यों ना मैं भी इस संस्था को ज्वाइन करूं। तो मैं और मेरे युगल, हम दोनों सोलन में हमने पता किया कि ब्रह्मा कुमारी जो विश्वविद्यालय है उनका यहाँ पे कोई सेंटर है, तो उसको खोजते खोजते जवाहर पार्क में पहुँचे और यहाँ पे जो सिस्टर्स है, बहनें हैं, उनसे मिला और इच्छा जताई, मैं और मेरे युगल दोनों इकट्ठे आए। इच्छा जताई कि हमें भी ये ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करनी है, सुना है कि इससे मन की शांति मिलती है। तो यहाँ पे हमारे को उन्होंने कहा कि आप सात दिन का कोर्स कीजिए। अगले कल से ही उन्होंने बुला दिया हमें कोर्स करने के लिए। तो हम दोनों ने सात दिन का कोर्स किया और हम इस संस्था से जुड़ गए। तो जैसा कि यहाँ पे जितनी भी बहनें थी और इनकी जो प्रमुख है, मुखिया है बहन सुषमा और भाई संजय भाई, इनसे मुलाकात हुई। तो इन्होंने कहा कि आप बेहतर होगा कि आप धारणा में चलो। तो हम धारणा में चलना शुरू कर दे और उसके बाद हम ज्वाइन करते गए, मुरली क्लासेस लगाते रहे। उसके बाद मैं आठ बार बाबा मिलन के लिए माउंट आबू गया और इसके साथ साथ मैंने कई कॉन्फ्रेंसेस भी अटेंड की, जैसे कि एक माइंड बॉडी एंड मेडिसिन की थी, एक माइंड बॉडी एंड सोल की थी, उसके बाद एग्रीकल्चर विंग की भी कॉन्फ्रेंस अटेंड की और अभी हाल ही में मैंने शाश्वत यौगिक खेती, उस पर भी हमने चार दिन की इनकी कॉन्फ्रेंस थी, मीटिंग थी, वो अटेंड की माउंट आबू में, और इसके साथ ही हम भाई सुमंत से भी जुड़े रहे। तो मैंने अपने यहाँ पे अपने विश्वविद्यालय के जो मेरा कर्मस्थल है वहाँ पे भी हमने इस चीज़ को आगे बढ़ाने में कोशिश की। मैं आपको एक घटना सुनाता हूँ। हमने पॉली हाउस में शिमला मिर्च की खेती का एक एक्सपेरिमेंट लगाया। उस एक्सपेरिमेंट में हमने कलर्ड कैप्सिकम जो रंगीन शिमला मिर्च थी वो लगाई, छः सात किस्म की, लाल, पीली, काली, सफ़ेद, रंग बिरंगी किस्में लगाई। और हमारा कुछ दिनों बाद किसी एक वीआईपी की विजिट होनी थी, उसमें अचानक एक सफ़ेद मक्खी आ गई उस पॉली हाउस के अंदर। और क्योंकि हमने विजिट करवानी थी तो हम चिंतित हुए कि विजिट कैसे करवाएं, वो कंट्रोल नहीं हुई। हमने एक दवाई छिड़की, दूसरी छिड़की, तीसरी छिड़की, बदल बदल के छिड़की, फिर बदल के छिड़की, नहीं कंट्रोल हुई और सिर पर विजिट आ गई। तो मैंने एक दिन शाम को संकल्प आया कि क्यों ना मैं बाबा से कुछ हेल्प मांगूं। तो मैंने संकल्प किया कि बाबा मेरी लाज रखना और इस तरह से हमारी ये प्रॉब्लम है। तो बाबा ने संकल्प दिया, मैं कहा कि मैं आपके साथ हूँ, आप जाओ, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो अगले दिन में हम जैसे ही पहुँचे बारिश हो गई। तो शिमला मिर्च में या वातावरण में जब भी बारिश होती है, ह्यूमिडिटी जब हो जाती है, तो मधुमक्खी वैसे ही फिफ्टी परसेंट कम हो जाती है। तो संकल्प आया मन में कि क्यों ना मैं इसमें अंदर पानी का छिड़काव करूँ। तो मैंने पानी का छिड़काव किया और तीसरे दिन देखा तो लगभग साफ़ थी। तो मैं यहाँ पेस्टिसाइड की दुकान में आया, आ, मैंने पूछा मैं कौन कौन सी दवाइयाँ अवेलेबल हैं जो आजकल ज़्यादा प्रचलन में है, ज़्यादा चल रही है। तो मैंने एक दवाई का चयन किया अपने आप ही, आ, मैंने कहा इसको ट्राई करता हूँ। और जब मैंने उसका स्प्रे किया, आ, आप यकीन नहीं मानेंगे, अगले दिन एक भी वाइट फ्लाई यानी कि वो मक्खी एक भी नहीं थी। तो हमारा जो विजिट थी, उस वीआईपी की विजिट थी, इतनी सक्सेसफुल हुई कि हमें बहुत शाबाशी मिली। आ, मेरा कहने का मतलब है कि अगर आप बाबा से जुड़े हैं, संकल्प आगे आपके मन में है, तो सब कुछ पॉसिबल है। इसके अलावा और भी मेरे कई कई एक्सपीरियंसेस हैं जो मैं शेयर करूंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। पीछे जैसे मेरे को कुछ अपनी शारीरिक प्रॉब्लम आई, तो क्योंकि सोच में इंसान जो सोच में पड़ जाता है तो बहुत ज़्यादा ढीला पड़ जाता है। तो एक दिन वैसे ही मैं सोच रहा था कि मैं इस इस प्रॉब्लम का हल क्या करूं, तो सुषमा बहन के संपर्क में आया, तो उन्होंने कहा कि अपनी कुर्सी पर बाबा को बिठा दो, सब ठीक हो जाएगा। तो मैंने ऐसे संकल्प किया ऑफिस में जाके, बाबा यहाँ कुर्सी पर बैठो और मैं आपका जो भी आप आदेश करेंगे मैं करूँगा। वो प्रॉब्लम जैसे दस मिनट में ख़त्म होगी, पता ही नहीं लगा। तो मैं अपने जो खेती बाड़ी का हमारा कार्यक्रम है, जो हम रिसर्च करते हैं और जो भी हम कुछ कार्यक्रम करते हैं, मैं सब में साथ बाबा को लेके चलता हूँ। और मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है कि मैंने एक दो पोस्टरों में पढ़ा था कि बेटा तुम चिंता क्यों करते हो, मैं तुम्हारा साथ हूँ। और वो बात हकीकत में साबित हो रही है। चिंता करने की कोई बात नहीं है, अगर आपने बाबा को याद किया सब ठीक कर देंगे। तो मेरा आ, सभी यंगस्टर से, सभी बच्चों से यही आग्रह है कि आप इस संस्था से जुड़ें, प्राणायाम करें, योग करें, बाबा को याद करें और आपकी जो जितनी भी प्रॉब्लम है वो सब सब दूर हो जाएगी। अभी हमने पीछे अप्रैल महीने के चार चार तारीख से लेके और नौ तारीख तक पाँच दिन का एक मेडिटेशन कोर्स लगाया। आ, उसका जो मेन मकसद था वो स्ट्रेस फ्री लाइफ देना था बच्चों के लिए। तो उसमें हमने ये देखा कि ब, बच्चे बहुत जुड़े, 120 130 बच्चे जुड़े, पाँच दिन का कोर्स किया और उसके बाद एक भीड़ लगी, सब बोलने लगे, फैकल्टी बोलने लगी, लेडीज़ जेंट्स टीचर सब बोलने लगे कि हमने भी ये ये कोर्स करना है। तो हमारे जितने भी फोटोग्राफ्स थे, जितने भी वीडियो थे, सब वायरल हुए, सबने प्रेज़ किया। और आज की डेट में हमें बहुत सारी ऑफ़र आ रही है कि हमें भी इस संस्था से जोड़िए, हमने भी मेडिटेशन करनी है, क्योंकि आज की डेट में एक छोटा सा बच्चा है वो भी स्ट्रेस फील करता है। तो मेरा सभी से, सभी भाइयों से, सभी बहनों से और सभी बच्चों से और जितने भी फॉलोअर्स हैं, यंगस्टर्स हैं, उनसे निवेदन है कि आप मेडिटेशन कीजिए, आपके सारे की सारी प्रॉब्लम जो है सब दूर हो जाएगी। शांत मन से आप रहेंगे, शांति होगी आपको, आप अपना काम स्ट्रेस फ्री ढंग से कर सकेंगे और आपकी लाइफ बिल्कुल शांत और सक्सेसफुल रहेगी। आ, तो मैं सभी से यही आग्रह करूंगा कि आप हमारे संपर्क में रहिए। यूनिवर्सिटी के जितने भी बच्चे हैं उनको भी हम आगे भी हमारा प्लान है कि हम उनको माउंट आबू ले जाएंगे, एक सोलर पार्क दिखाएंगे, शाश्वत योगी खेती दिखाएंगे, उनको माउंट आबू की सैर कराएंगे, उनको योग करना सिखाएंगे और आगे से आगे जुड़ने की कोशिश करेंगे। क्योंकि हमारा मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है, पिछले दस साल से मैं जुड़ा हूँ, ज्ञान में हूँ कि कोई भी प्रॉब्लम ऐसी नहीं है जो कि बाबा के साथ रहने से जो है एग्जिस्ट कर जाए। सारी की सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है, शांति फील होती है और सारे के सारे काम जो है निर्विघ्न संपन्न होते हैं। तो मेरा यही सभी से निवेदन है कि इस संस्था से जुड़िए, मेडिटेशन सीखिए और अपनी लाइफ को जो है सफल बनाइए। धन्यवाद। ओम शांति।